आपका स्वागत है अपनी यूटूब चैनल पर आज हम 4 जनवरी को हुए C.D.2021 पेपर 1 के फुल 30 कोश्चन EBS के तरेंगे तो आपका पहला कोश्चन आया था मगर मचमुक रूप से सिकारियों द्वारा मारे जाते हैं तो इसमें आपका option दूसरा सही हो जाएगा तो अचा के लिए for skin दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक दे कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें इस यूटूब चैनल पर 2021 में हुए सीटेट पेपर 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम सिफ्टों के सलुशन्स अल्रेडी प्रोवाइट कर दिये गए हैं आप इस यूटूब चैनल को विजिट करें और सभी सिफ्टों के सलुशन्स देख लीजिए आपका सेकेंड कोश्चन बोरा गुलिटनस चावल की एक समानी किसम है यह मुख रूप में मुख रूप से में पाया जाता है तो इसका ऑप्शन आपका पहला सही हो जाएगा आ साम आपका तीसरा कोश्चन आया था सर्दियों में दादी नानी अक्सर अपने परिजनों को सुखा पन से बचाने के लिए निमनलिखित के घोल का अपयोग करती है इन विंटर्स ग्रांड मदर्स ओफिन यूज आस सोलूशन आफ दा फॉलोविंग तो प्रोटेक्ट दा क तो तीसरे का ओप्शन आपका दूसरा सही हो जाएगा गुलाबजर डिल्सरी और नीभुकारस आपका फॉर्थ कोश्चन वै पच्ची जो किसी छोटे पेड़िया जाड़ी की साखा से लटकता हुआ घोसला बनाता है आप बर्ड दैट मेक्स आनेस्ट हैंगिंग फ्रॉम तो इसमें आपका ओप्शन पहला सही हो जाएगा सन वर्ड सूर्य बच्ची सन बर्ड आपका पाच्वा कोश्चन आया था पी एन आर ऑन ट्रें टिकर्ट सोस तो इसमें आपका ओप्शन दूसरा सही हो जाएगा ज्याती का नाम रिकॉर्ड आपका सिक्स कोश्चन आया थ अल्डर सिस्टर इस कॉल्ड एज मल्यालम में मा की बड़ी बहन को क्या कहा जाता है तो इसमें आपका उप्षन पहला सही हो जाएगा वली अम्मा इसमें आपका उप्षन दूसरा सही हो जाएगा खोजी कोड आपका एट कोश्चन आया था गाउं का नाम वहां उगने वाले कई खेजड़ी के पेड़ों से पड़ा है इस गाउं के लोग पोधे पेड़ों और जानवरों का बहुत ख्याल रखते हैं भारत में यह गाउं है इसमें आपका उप्षन तीसरा सही हो जाएगा राजस्तान में आपका नाइन्थ कोश्चन दा हेड अफ़ा हर्ड ऑफ एलिफेंट इस हाथियों के जुंड का सिर है तो नाइन्थ कोश्चन आपका दूसरा सही हो जाएगा सबसे उमर दराज मादा हाथी ओल्डेस्ट फीम कोश्चन आपका सही हो जाएगा पहला बाई बेकिंग बेक करके आपका इलेवन्थ कोश्चन दा पाइड ऑफ दा प्लांट दैट एंड बी यूज़ फॉर्ड ट्रीटमेंट आफ तूतेक पौधेक अववय भाग जिसका उप्योग दाग दर्द के उप्चार के लिए किय जाता है तो इलेवन्थ कोश्चन आपका दूसरा सही हो जाएगा लॉंग आपका ट्वल्थ कोश्चन आया था अडेंटीफाइड करेक्ट स्प्वेंसेज आफ मेकिंग चपाती फ्रॉम वीट फ्लोर यहू के आटे से चपाती बनाने का सही क्रम है तो आपका ट्रॉल्थ क आप्शन सही हो जाएगा पहला आटे को गूत कर आटे की छोटी छोटी लोईयां बना कर लोईयों को बेल कर आग पर पका लिजिए आपका थाटीन्थ कोश्चन आया था इन्दा डांस में पोजिस एंड एक्स्प्रेशन्स दिमोंस्ट्रेट्स नतिके में मुख्य मुद् आपका फोटीन्थ कोश्चन चिल्डर्न हु केन नौट स्पीक एंड हियर दे लर्न जो बच्चे बोल और सुन नहीं सकते हैं वे सीखते हैं तो इसमें आपका पहला सही हो जाएगा सांकेतिक भासा के माध्यम से आपका फिप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् आपका सिक्स्टीन्थ कोश्चन आया था विच आप दा फॉलोविंग इंडिकेट्स दा चाइल्ड सेंटर्ड नेचर आफ इन्वावमेंटर स्टीज एट प्राइमरी लेविल निम्न लिखित में से कौन प्राथ्मे किस तरपर पार्यापरण अध्यन की बाल के इंद्रित प्रक्रति को इंगित करता है तो आपका 16th option तीसरा सही हो जाएगा A, B और C इस्कूल में बच्चों के जीवन को इस्कूल के बाहर उनके जीवन से जुड़ा जाना चाहिए रटने को हतो साहित करना और सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय के बीच तीछ सीमाय होना आपका 17th question आया था निम्न लिखित में से कौन प्रात्मे के इस्तर पर पर्यवरण अध्यान का उद्देश को उद्देश हो सकता है तो इसमें आपका option पहला सही हो जाएगा बच्चों को अपने सीखने पर शिंतन करने के लिए पुटसाहित करना नया ज्यानुतपन करने के लिए स्थान, समय और सतंतरता देकर बच्चों को आतार्शित करना बच्चों को सीखने में पति भागियों के रूप में ब्रभार करना ज्यान के एक निश्चित निकाय के रिसीवर के रूप में नहीं तो इसमें आपका पहला option सही हो जाएगा A, B और C आपका 18th question आया था प्राथमी की स्थर पर पर्यावरण अध्यान के सम्मंद में निम्न लिखित में से कौन सा कथन सही है तो 18th option आपका पहला सही हो जाएगा कच्छा तीसरे से पाचवे तक पर्यावरण अध्यान एक विश्चा की रूप में विज्ञान, समाजिक विज्ञान और पर्यावरण सिच्छा की अफधालनाओं और मुद्दों को एक ही करत करता है आपका 19th question विच वन आपदा फॉलोविंग सुट बी मिनमाइज्ट इन दा इविएस क्लास्रूम इविएस क अच्छा में निम्न लिखित में से किसे नियूंतम किया जाना चाहिए तो 19th option आपका तीसरा सही हो जाएगा नरेटिव मतला कथा या अख्यान यह गूगल ट्रांसलेशन है इसलिए हिंदी आप इसी तरह कुछ आ दिये तो आप इंग्लेश को भी प्रिफर करें पढ़ने में आपका 20th question प्राथमिक इस्तर पर इवियस सीखने के लिए वास्ट विक्स चुनौती है तो आपका 20th option सही हो जाएगा वह है फूर्थ बच्चों के लिए खुद को अभिवेक्ट करने के आफसर आपका 21st question विश बनाफ दा फॉलोविंग थीम्स कंसिस्ट आप सब थीम्स इन दस लेबस आफ इवियस एड प्राइमरी लेबल निमने लिखित में से किस विशय में प्राथमिक इस तर पर इवियस के पार्थ क्रम में विशय सामिल है तो 21st option आपका पहला सही हो जाएगा परिवार औ और दोस्त आपका 22nd authentic and meaningful learning of ebs can be given through ebs की प्रामारिक और सार्थक सीख किसके माध्यम से दी जा सकती है तो आपका 22nd option फूर्थ करेक्ट हो जाएगा आपका 23rd option आपका पहला सही हो जाएगा अगर मुद्दों पर बहस की जा सकती है आपका 24th question besides ebs textbook which one of the following may be a good resource of ebs learning ebs पार्थपस्तकों के अलावा ebs सीखने के लिए निम्नल लिखित में से कौन सा एक अच्छा संसाधन हो सकता है 24th option आपका पहला सही हो जाएगा छेत्र और दोरा छेत्र भमड किसी छेत्र विसेस में घूम कर पतागरना आपका 25th question sociocultural issues related to water theme can be effectively learned through gel theme से सम्मंदित सामाजिक सांस्कतिक मुद्यों को के माध्यम से प्रभावी ढंक से सीखा जा सकता है 25th option आपका सही हो जाएगा पहला A, B और C roleplay छातरों के बीच वास्तविक समवाद field trip 26th question ABS textbook contain real stories, narratives and real events for the learning of ABS because ABS पार्ट कुस्तक में ABS सीखने के लिए वास्तविक भंडार, आख्यान और वास्तविक घटनाय सामिल हैं तो आपका 26th option फोर्थ सही हो जाएगा A, B और C वे सूचना और जुकाओ के सम्रध्य स्रोत हैं वे च्छातरों, सिखकों और समदाई को रेडित करते हैं वे हमें उन महनभवों को फिर से देखने का अवसर प्रदान कर सकते हैं जिनसे हम परचित हैं आपका 27th question, for consolidating the learning of EBS, focus of assessment should be on EBS की सिच्छा को समेकित करने के लिए आतलन का focus किस पर होना चाहिए 27th option आपका पहला सही हो जाएगा for learning, सीखने के लिए आपका 28th question, राजा एक EBS सिच्छा मुल्यांका नपकरण के रूप में उपयोग करता है जो लिखित से मौखिक से लेकर द्रश्च तक छात्रों के काम के सभी घटकों में उपलबदी मांदंड को इस परस्ट रूप से इंगित करता है सिच्छा क उपयोग कर रहा है 28th option आपका पहला सही हो जाएगा rubics आपका 29th self-assessment in EBS is EBS में स्वा मूलंकन है 29th option आपका पहला सही हो जाएगा A, B और C सीखने के रूप में आकल्व सीखने के बारे में सीखना उपलबदियों और सीखने के पैडाम के बारे में निर्ड़ है आपका 30th question Learning of EBS is based on the principle of EBS का सीखना के सिखन पर आधारित है तो इसमें आपका option पहला सही हो जाएगा सरेल से जटिल की हो Simple to complex अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे YouTube चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अगर आप ऐसा करेंगे तो मेरा पॉस मोटिवेशन बढ़ेंगा आज हम 4 जनवरी को हुए सी टेट 2021 पेपर वन के फुल 30 कोस्चन CDP के कम्पलीट करेंगे दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो यूटूब चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो आपका पहला कोस्चन आया था विच आप दा फॉलोविंग इस एन एक्जामपल आफ दा यूज आफ ग्रॉस मोटर स्किल्स निमन लिकित में से कौन इस थूल मोटर कोसल के उप्योग का एक उधारण है तो आपका फर्स्ट का उप्शन पहला सही हो जाएगा एक पैर पर संतुलन बैलेंसिंग ऑन वन फुट दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को लाइक दे कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस यूटूब चनल को विजिट करें इस यूटूब चनल पर 2021 में हुए सीटेट पेपर 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम सिफ्टों के solutions और रेड़ी प्रोवाइट कर दिए गए हैं आप इस यूटूब चनल को विजिट करें और सभी सिफ्टों के solutions देख लीजिए आपका second question आया था development changes are our result of विकास परिवर्तन का परिडाम है तो आपका second option पहला सही हो जाएगा अनवांसिक और पर्या वरणी परिश्टियों का अनुठा सयोजन unique combination of genetic and environment circumstances आपका third question आया था the period from two years to six years is referred to as दो वर्स से छे वर्स की अवधी को कहा जाता है तो आपका third option दूसरा सही हो जाएगा प्रारंभिक बच्पन early childhood आपका fourth question अजर्शन और रीजन वाला दिया गया था तो आपका अभिकतन दिया गया था सहरों में बच्चों का बहुत सारा खिल reality सोब पर अधारित होता है जो वे देखते हैं कारण दिया गया था इन दुनों परिवार और साथियों के अलावा मीडिया बच्चों की सामाजी करण का एक महत पुड माध्यम बनता जा रहा है तो आपका fourth option पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याख्या है आपका fifth question आया था Which of the following factors are considered important by P.I.J. to facilitate learning P.I.J. द्वारा अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्न लिखित में से कौन से कारक महत पुड माने जाते हैं तो आपका fifth option दूसरा सही हो जाएगा First, Second and Third सिच्छक की गतिसीलिता विविज समग्रियों का प्रावधान मद इस्तरी नवीन अनभव प्रदान करना आपका sixth question आया था कि सवस्ता में बच्चे संसार के प्रति एक जीव व्यादी द्रश्टी को रखते हैं और मानते हैं प्रदों और पौधों के साथ साथ चलते हुए बातलों और लुड़कते पत्थरों के इरादे हो सकते हैं तो आपका sixth option दूसरा सही हो जाएगा पूर्व संचालन चरण प्री ओपरेशनल स्टेज दोस्तों ये हिंदी गूगल ट्रांसलेटेड होती है इसलिए हिंदी काफी टाफ होती है तो मैं आपसे यहीं बोलूंगी कि इंगलिस को एक बार ही जरूर पढ़ लिया करें आपका seventh question आया था बच्चों के संग्यनात्मक विकास में भासा एक महतपूर भूमी का निभाती है तो आपका seventh option पहला सही हो जाएगा लेव वेगॉट्सकी आपका eighth question आया था आपका eighth option दूसरा सही हो जाएगा साथियों के साथ बातचीत करके इंटरेक्शन विक पियर्स आपका ninth question आया था इन आच्चाइल्ड सेंटर्ड क्लास्रूम चिल्डरन बाल के अंदरित कच्छा में बच्चे तो आपका ninth option दूसरा करेक्ट हो जाएगा ज्यान के निर्माड में सक्री रूप से लगे होते हैं आपका tenth question आया था विच आप दा फॉलोविंग इज आ करेक्टली मैस्ट पेयर निम्न लिखित में से कौन सा सही सुमेलित युकम है तो आपका tenth option दूसरा सही हो जाएगा गुड बॉइ गुड गर्ल ओरियंटेशन अच्छा होने से सुक्रती मिलती है आपका 11th question आया था इन हावर्ड गार्डनर स्थियोरी आप परसन हाई ओन डेश इंटेलिजन्स के रिगनाईज एंड बी अवेयर अफ दे ब्यूटी आफ डिफरेंट स्पिसीज आफ फ्लोरा एंड फॉना हावर्ड गार्डनर की सिध्धान्त में डेश बुद्धी पर उच्छ व्यक्ति वनस्पतियां और जीवों की विभिन प्रजातियों की पहचान सकता है और उससे अवगत हो सकता है तो आपका 11th option दूसरा सही हो जाएगा प्रकृति वादी आपका 12th question आया था नेशनल एडुकेशन पॉलसी 2020 रिकमंट्स राष्ट्री सिच्छानीती 2020 की सिपारिस करती है तो आपका 12th option पहला सही हो जाएगा बहु भाषावाद मल्टी लिंगुजम आपका 13th question आया था एक सिच्छक ये धारडा रखता है कि लड़के अधिक बुद्धिमान है और जोखिम लेने वाले होते हैं और लड़किया आग्यातारी और इमानदार होती हैं और उनके अनुसार बेवहार करती है इसका एक उधारण है तो आपका 13th question पहला करेक्ट हो जाएगा लिंग पूर्वाग्रे जेंडर बायस आपका 14th question अजर्शन और रीजन वाला आया था आपका अभी कथन दिया गया था सिच्चकों को बच्चों का आकलन करने के लिए विभिन्य प्रकार के आकलन उपकरणों और तकनीकों का उपयोग करना चाहिए करण दिया गया था कोई भी एकल मूल्यांकन उपकरण विकास के विभिन चेत्रों में बच्चों की प्रगती और सीखने के बारे में जानकारी प्रदान करने में सच्छम नहीं है तो आपका 14th कॉप्षिन पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याख्या है आपका 15th कॉप्षिन आया था तो आपका 15th कॉप्षिन तीसरा सही हो जाएगा प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए चात्रों के बीच लगातार तुलना की जाती है आप ये ध्यान जरूर दीजेगा पूछा क्या गया है नहीं है या है क्योंकि इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और कॉश्चन गलत कराते हैं तो आप एक बारी अच्छे से पड़िये और ध्यान दीजिए क्या पूछा गया है और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आपका शिक्स्टींद गोश्चन आया थे इंक्लूजिव एडूकेशन और समा वेसी सिच्छा की अवशक्ता है तो आपका शिक्स्टींद का पहला सही हो जाएगा लचीला सिच्छा साथ फ्लेक्सिबल पैटygusal प्लेगोजिज आपका सेविंटीन्द कोश्चन आया था which of the following disability causes challenges in social communication निम्न लिखित में से कौन सी विकलांगता सामाजिक संचार में चुनौतियों का करण बनती है तो आपका 17th option पहला सही हो जाएगा आत्म केंद्रित Autism आपका 18th question आया था which of the following help in inclusion of learners from disadvantages and deprived groups निम्न लिखित में से कौन वंचित और वंचित समुहों के सिचार्थियों को सामिल करने में मदद करता है तो आपका 18th option पहला सही हो जाएगा विवित्ता पर विचार consideration of diversity आपका 19th question आया था provision of multiple modes of representation of content will help in inclusion of सामगरी के प्रतनिधित के कई तरीकों के प्रावधान से निम्न लिखित को सामिल करने में मदद मिलेगे तो आपका 19th option 4th correct हो जाएगा 1st, 2nd, 3rd और 4th स्रबड बाधित छात्र, दस्टी बाधित छात्र, सीखने की कटनाई का सामना करने वाले छात्र, गतिमान कटनाईयों का सामना करने वाले छात्र आपका 20th question आया था, which of the following is a correctly matched pair of appropriate accommodation strategies for inclusion of students which specified disability निम्न लिकित में से कौन सी विकलांगता निर्दिस्ट करने वाले छात्रों को सामिल करने के लिए उप्युक्त आवास रणनीतियों की एक सही सुमेलित जोड़ी है तो आपका 20th option पहला सही हो जाएगा डिस कैलकुलिया, calculator का प्रावधान डिस कैलकुलिया, provision of calculator आपका 21st question आया था, in early grades, which of the following approaches is preferable for teaching learning प्रारम्बिक अच्छों में सिछण अधिगम प्रक्रिया के लिए निम्न लिकित में से कौन सदरश्टी को बहतर है तो आपका 21st option पहला सही हो जाएगा करके सीखना, learning by doing आपका 22nd question, addition and reason वाला दिया गया था तो आपका अभिकतन दिया गया था सीखने के लिए विद्याले के सामाजिक जीवन में भागिदारी महतपूर है सीखना प्रात्मिक रूप से एक सामाजिक गतिविधी है तो आपका 22nd option पहला सही हो जाएगा A और R दोनुसत्य हैं और R एकी सही व्याख्या है आपका 23rd question दिया गया था Teachers can make classroom activities meaningful by सिख्या कच्छा की गतिविधियों को सार्थक बना सकते हैं तो आपका 23rd option 4th correct हो जाएगा उन्हें प्रामारिक संदर्व में इस्थित्त करना Situating them in an authentic contact आपका 24th question आया था Which of the following pedagogical practices are does not contribute positively in teaching learning process निम लिखित में से कौन सी सेच्छिक पद्दतियां सिख्छण अधिगम प्रक्रिया में सकारात्मक योगदान नहीं देती हैं तो आपका 24th option 4th correct हो जाएगा कठोर परिच्छा केंद्रित सिख्छण रड़नी तिया इसेट एक्जाम सेंटर्ड टीचिंग स्ट्राटजीज आपका 25th question अजर्शन औरीजन वाला आया था आपका अभी कथन दिया गया था एक सिख्छक को पढ़ाय जाने वाले विशेवस्तु को चातरों के दैनिक जीवन के अनभों से जोड़ना चाहिए कारण दिया गया था बच्चे जीवन के बहमूल अनभों के साथ विद्याले जाते हैं विद्याले आते हैं जिन पर सिख्छकों को ध्यान देने की और शक्ता होती है तो आपका 25th question पहला सही हो जाएगा A और R दोनों सत्य हैं और R A की सही व्याक्या है आपका 26th question आया था बच्चों में होती है भांतिया तो आपका 27th question तीसरा सही हो जाएगा प्राकृतिक आपका 28th question आया था एक चात्र जो सीख्यू वी आ सहायता का अन्भव कर रहा है की संभावना है तो आपका 28th question फोर्ट करेक्ट हो जाएगा सीखने की गतिविदियों से पीछे हटना दोस्तों अगर आपको यी वीडियो अच्छे लगते चैनल को सब्सक्राइब जरूर्ट कीज़ेगा आपका 29th question आया था निम्न लिखित में से कौन आंतरिक प्रेणा का उधारण है तो आपका 29th का 1st option करेक्ट हो जाएगा रुच की कारण एक नई भासा सीखना लेर्निंग अन्यू लेंग्वेज आउट अफ इंट्रेस्ट आपका 30th question आया था इन्वार्मेंटल फेक्टर विच इंपेक्ट लर्णिंग निम्न लिखित में से कौन सा एक पर्या वरणी कारत है जो सीखने को प्रभावित करता है तो आपका 30th option फॉर्थ करेक्ट हो जाएगा स्कूल अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा दोस्तों के साथ सेयर करें वीडियो को लाइक करें थेंक्यो फर वाचिंग दा वीडियो